हलो एवरिवन, वेलकम टू यूट्यूब चैनल एम्वी लर्निंग पॉइंट मित्रो आज ना वीडियो मा आपड़े जोईसू 23 फेबरुआरी रिलेटेड खुबज महत्वना अने इंपोर्टन करंट अफ हैर्स ना क्वेस्चन तो सौथी पहला जो जे मित्रो चैनल उपर नवा होई चैनल ने आरी ते सब्सक्राइब करी बाजुम आरी ते बेल आइकन प्रेस करी देवू जे थी करीने तमने अवनारा दर्रेक इंपोर्टन विडियोज निमाही ती नौटिफिकेशन ना माधियम ती सवथी पहला मली रह से तो स्टार्ट करी सु मित्रो आजे तारीक छे 23 फेबर वारी 2021 एनना रिलेटेड जे कोई पन इंपोर्टन क्वेस्चन बन से तो आपड़े डिटेल मा डिसकसन करी सु जे थी करीने तमने आज इक्वेस्चन छे यानी अंदर कोई पन प्रकारनू कन्फुजन ना थाई तो मित्रो सौथी पेलो क्वेस्चन छे ताजे तर्मा गो इलेक्ट्रोनिक अभ्याननी सर्वात कोणे करी छे तो मित्रो जे नितिन गड़ करी जी कोण छे तो आपड़ा क्यान्दरी रष्ता परिवहन तेमज ईर्याज मार्ग मंत्री छे औन साधेसाथे कुरुशी मंत्र ब्रेवर तो इमेज नियंदर तमें जोई सको छो आचे नितिन जेराम गड करीजी अन एमनाज द्वारा ताजे तरमा गो इलेक्ट्रोनिक अभ्यान जेछे एनी सर्वात करीदेवा मा आवी छे तो आटलू तमारे याद राखवानू छे मित्रो आजे अभ्यान छे एना अंत जे परियावरन ने अनुकुड होई छे एटले सू कि जो तमें इंडक्षन उपर खावानू एटले के जमवानू बनावसो तो इना ती सू थसे कि प्रदूसन पन ओचू थासे बरवे तो भारत मा इलेक्ट्रोनिक वस्तू अनू उप्योग वच्छे तो भारत मा तेनू उ जिवासम इंधन आयात निर्भरताने ओचू करवामा मदत कर से बरावर आजे अभ्यान छे ए तेमत्ते हरियाडी अन्विस्वच भविश्यनी दिसामा एक पगलू आगण वधार से आभ्यान अंतरगत ओके तो आटलू तमारे याद राखवानू छे हवे आपड़े अमेरिकानी अंदर डोनाल ट्रम्प जेचे एनी सरकार हती मित्रों पिस तालिसमा क्रमना अमेरिकाना राष्ट पती हत्ता डोनाल ट्रम्प रेट तो ज्यारे अमेरिकामा डोनाल ट्रम्प नी सरकार हती त्यारे अमेरिका जेचे इपैरिस जडवायू समझोता माथी बहार थाई गयो हतो परन्थु हवे कोनी सरकारावी छे अमेरिका मा छे तालिसमा क्रमना प्रेशिडेंट बनी गया छे जो बाइडन रेट तो मित्रो जो बाइडन द्वारा आजे पैरिस जडवायू समझोतो छे एनी अंदर अपचारिक रुप्ती सामेल थवानी गोशना करवा मा मावेल छे अमेरिका द्वारा बरावन तो मित्रो आ सू छे एना विस आपड़े डिसकसन करी सू जडवायू समझोतो एटले सू तो मित्रो जडवायू परिवर्तन एटले सू तोके धीमी गती थी थाई छे जडवायू परिवर्तन जेनके वातावरण नी वात करिये तो द दिर्ग कालीन अवस्था छे बरावर अने जे जडवायू परिवर्तन छे एना नकारात्मक प्रभावथी बच्वा माटे 2015 माँ दुनियाना लगभग बधा देसो द्वारा आ समझो तो अपनावा माँ आवयो हतो climate emergency एटले के जडवायू समझो तो क्लाइमेट चेंज तो आ तमारे याद राखवानू छे एनू कारण सुछे मित्रो 2015 माँ लगभग बधा देसो ये जडवायू समझो तो अपनावयो हतो अने आनू जे कारण हतु आजे 2015 माँ जडवायू परिवर्तन थयू हतु तो एजे छे इक या आयोजित थयू हतु तो क COP21 बड़ावर आया याद राख जो मित्रो COP21 एटले के Conference of Parties 21 जे छे एनू आयोजन 2015 माँ प्रांस नी जे कापेटल छे पेरिस तो तिया आगड आनू आयोजन थयू हतु COP21 नू जे नी अंदर जडवायू समझो तो वीसे डिसकसन करवामावयू हतु बड़ावर तो आजे स समझो छे अनोँ हेतु सूचे तोके अनो में उद्धेसय सूचे तो विसविक ग्रीन हाउस गयास उच्या करूधावर तो टुक मा तमार याद शू राख वानूं छे तो के जडवायू परिवर्तन एटले के क्लाइमेट चैंज जेछे एने ओच्छू करवा के जेनाथी आपड़े ग्रीन हाउस ग्यास जेछे एने ओच्छू करी सकिये बरावर तो एना उद्देस यती आज ये समझोतो छे ये करवा माव्यों हतो बरावर हवे यह थे आपड़े बीजू समझे तो मित्रो पैरिस जड जडवायू समझोतो छे तो आप पैरिस जडवायू अने क्योटो प्रोटोकल तो आप बन्ने ने जडवायू परिवर्तन थी लड़वा माटे स्थापित करवा मां आव्या हता परन्तु बन्ने मां एक माईनोर एटले के ना जेवो सवथी नानो एक डिफरंस छे तफावत चे एक तफावत सू छे अपड़े जोईये तो मित्रो आज ए पैरिस जडवायू समझोतो छे बरावर तो ए विकसित अलप विकसित अने अविकसित देशो द्वारा अपना वमा आव्यो छे बरावर जारे जे क्योटो प्रोटोकल छे इजापान मां ओगणी सोने सत्तानु अपना वमा आव्यो हतो जे मां फोक्त विकसित देशो ज तेनो हिस्सो छे बरावर तो आ तमारे याद राखवानों छे आ बन्ने वच्चे नो मेन डिफरंस छे रेट तो हवे आपड़े अमेरिका वी से डिसकसन करी लेए तो मित्रो अमेरिका जे छे इ नोर्थ अमेरिका खंड नी अंदर आवेलों छे बरावर खंड तमने वधाने ख्याल छे टोटल साथ जेतला खंड छे आखी दुनिया मां ओके अने थोड़ा समय पहला ज न्यूजीलेंड नी बाजु मां एक आठमों खंड मढ़ी आवियों छे जैनों नाम चे जिलेंडिया तो आपन तमें याद राखी सको छो रईट तो हवे अपड़े अमेरिका वीसे डिसकसन करिए एचे नोर्थ अमेरिका एटले के कया सोडी नोर्थ अमेरिका खंड नी अंदर आवेलों छे उके एटले के उत्तर अमेरिका परेवर तो कैपिटल सुछे नी तो के वॉसिंग्टन डीसी औने आज वसिंग्टन डीसी मां अमेरिकानी जे स्पेस एजंसी छे नासा एटले की नैसनल एरोनोटिकल स्पेस एजंसी आनु हेड़क्वाटर आवेलू छे वसिंग्टन डीसी मां तेमाज वर्ल्ड बेंग अने आई एमेफ एटले के इंटरनेशनल मोनेटरी फण्ड तो आ त्र तेर वरसनी उम्मर है राष्टपती बननार नुँ नाम सुछे जो बाइडन अने भारतिय मुडना प्रथम महिला उप राष्टपती बनी गया छे अमेरिकामा जेमनु नाम छे कमला हैरिस तो मित्रों कमला हैरिस अने जो बाइडन आ बनने ने थोड़ा समय पहला ज टाइम मेगेजिन द्वारा परसन अब दी यर तरीके पसंद करवामा आव्या हता तो आटलू तमारे याद राखवानू छे मित्रों अमेरिका वी से एम तो आपड़े बहुँ डिसकसन जोईये छे आजे आपड़े अमेरिकामा अमेरिकाने जे इंपोर्टन रिवर छे एटले के जे नदियों छे एना वी से आपड़े डिसकसन करी सु रेट तो मी गवात करिए तो नोर्थ अमेरिका खंड नी सौथी लांबी नदी जेनू नाम चे दुनिया नी सौथी लांबी जेनू नाम चे दुनिया नी मित्रों दुनियानी सवथी मोटी चोथा नंबर नी नदी जे नोर्थ अमेरिकामा वहे छे बरवर तो पहली बीजी अने त्रीजी कई छे तो एपण आपड़े जानी लेए मित्रों दुनियानी सवथी लांबी नदी जैनू नाम चे निल नदी बरवर जैरे बीजा नंबर न नदी छे दुनियानी सवथी लांबी एनो नाम चे Amazon नदी अने थोड नंबर उपर आवे छे जे चीन मा प्रवाहित थाई छे यांग ची नदी बरावर अने चार नंबर उपर छे Mississippi Missouri नदी तो मित्रों आज जे Mississippi Missouri नदी छे बन्ने अलग-अलग नदी छे एक तो छे Mississippi अने जे चोथा नंबर उपर आवे छे दुनियानी सवथी लांबी बरावर तो जे फक्त Mississippi नदी छे ए इटासका सरोवर मा थी निकड़े छे अने सेंट लुईस मा मिसोरी साथे मड़ी ने क्या थी वहीने मैकसिकोनी खाडी मा जईने भड़ी जाए छे बरावर तो आत मरे याद राखवानू छे रैट हवे बीजी इंपोर्टन नदी नी वाद करिये तो एक छे सेंट लोरेंस नदी बरावर पहली नदी अपड़े वाद करी Mississippi मिसोरी नदी बीजी इंपोर्टन नदी छे सेंट लोरेंस नदी बरावर तो जे ग्रेट लेक ने एटलांटिक महासागर भुटवानु काम करे चे सेंट लोरेंस नदी। पची त्री जानंबर ने इंपोर्टन नदी चे, जैनू नाम चे भूचेन नदी। तो आजे मै केनधी नदी चे एक केनेडा नी समुथी लामबी नदी चे मित्रों। अने जे केनेडानु घ्रेट बेरियर सरोवर छे एनने ताजा पाणीनु शरोवर पन कहवा मावे छे ओके हवे एक चोथी इंपोर्टन नदी छे जेनु नाम छे हडसन नदी बरावर तो आजे हडसन नदी छे तो आ हडसन नदी की नारे मित्रो न्यू योर्क सहेर वसेलू छे अने ताजे तर्मा थोड़ा समय पहला जे रिपोर्ट जहेर करायो एना प्रमाणे न्यू योर्क जे छे इदुनियानू सवथी धनिक सहेर पन छे एटले के धन्वान सहेर तो आ तमारे याद राखवानू छे बरावर एक बीजी इंपोर्टन जोईले ये जे नू नाम छे रियो ग्रेंडे रिवर्ड एटले के रियो ग्रेंडे नदी जे यू एसे एटले के यूनाइटिट स्टेट्स ओप अमेरिका अने मैक्सिको तो आप बनने देशो वच्च आंतरास्टिया सरहत सीमा बनावे छे रियो ग्रेंडे नदी तो आ नदी यो छे अमेरिका रिलेटेड आटली इंपोर्टन नदी यो छे जे तमने कोईपण एक्जाम नी अंदर काम आवी सके ओके तो आटलू तमारे नोट्स करवानू छे हवे आपड़ आगल जोईये नेक्स केस्चन छे टोकियो 2020 ओलंपिक संचालन समितीना अध्यक्स कोने नियुक्त करवा मा आविया छे तो मित्रों जे सीको हासी मोतो छे एमने ताजे तरमाज टोकियो 2020 ओलंपिक संचालन समितीना अध्यक्स नियुक्त करवा मा आविया छे तो आई या थी तमेंbelt इमेजण नियंदर पं जोई सको छो मित्रों आ छे सीको हासिमोतो तो मित्रों 2020 मा ज़े टोक्यो अलंपिक टोक्यो जापाननी कैपिटल छे मित्रों 2020 मा ज़े два टोक्यो अलंपिक आयो जित थवानी हती परन्तु कोरोना ना कारणे पोस्पन थाई हती अने हवे आ वर्से एटले कि 2021 मा आयोजित थसे टोकियो खाते पराबर तो आज टोकियो एक उलम्पिक नी अंदर जे जापान ना छे सीको हासिमोतो आतमे इमेज नी अंदर जोई सको छो तेवो सु बनी गया छे तो के संचालन समिती ना अध्यक्स बनी गया छे तो आटलू तमारे याद राखवानू छे मित्रो जे ओलम्पिक होई छे ए बे प्रकार्नी होई छे ओके एक होई छे समर ओलम्पिक अने बीजी होई छे विंटर ओलम्पिक तो तमारे याद सु राखवानू छे कि हवे जे आयोजित थवानी छे 2021 मा जे 2020 नी पोस्पन थाय हदि 2021 मां आयोजित थवाणी छे तो ए मीजल समर ओलंपिक रहसे कियां आयोजित थवाणी छे तो जापंने öl्लंपिक छे एधर 4 वरस बाद आयोजित थाई छे तो एक keeping आग एक्पिस नईडhew जब्ट दिखे लिए यडए अंग मेंहें ना ना पच्छी ने चेल Drukhard जे फ्रांस नी कापिटल छे पैरिज तो तिया आगड आयोजित थसे एना पछी नी बीजी समर ओलमपिक हवे आपणे वाद करिए विंटर ओलंपिक ने तो मीत्रो विंटर ओलंपिक जे छे ये 2022 मा अयो जित थसे चाइना नीजे कैपिटल चे बेजिंग तो आ बेजिंग खाते 2022 मा विंटर ओलंपिक आयो जित थसे एना पछी नी जे बीजी विंटर ओलंपिक छे ए बेहजार ने चाववीस मा इटली खाते आयो जित्थ से तो आटलू तमारे याद राखवानू छे ओलंपिक रिलेटेड वाद करिये आपड़े इंटरनेशनल ओलंपिक कमिटी नी तो एनी स्थापना थाईती अधार सोने चोराणूमा हेड़क्वाटर आवेलू छे लोजन स्विट्जर लेंड नी अंदर तो आयाँ थी तमारे आटली वस्तु याद राखवानी छे नेक्स्ट आपड़े जोईए कईयों देश अमेरिका साथे मड़ी ने एरो 4 नामक एंटी बैलास्टिक मिसाइल विक्सित करी रहयो छे तो मित्रो जे इजरायल देश छे इताजे तरमाच अमेरिकानी साथे मड़ी ने एरो फूर नामनी जे अंटी बैलेस्टिक मिसाइल छे एने विक्सित करी रहयो छे मित्रो अल्रेडी आपड़े मिसाइल विसे डिसकसन करे लग छे मिसाइल जे छे इत्रों प्रकारनी होई छे बैलेस्टिक मिसाइल सैमी बैलेस्टिक मिसाइल अने क्रूज मिसाइल रेट तो बैलेस्टिक मिसाइल के वी होई तो मित्रो मानी लोके आईयां मिसाइल छे रेट न आये है आपडवु टार्गेट चे थो आरी ते उध्वा हां का रहे है तम आरी थे मिसाईल लेछ इस Packmanatar ने भेदीञेट के प्रकारने मिसाईल थो यह और मेंसल ठीजड को शहनाLING से और फारुत मसल्सकís जे बहतने के जी बहु Ng प्रूथवी मिसाइल जे छे एक बैलेस्टिक मिसाइल छे बीजी मिसाइल अपड़े वाद करिये जेनों नाम से स्यामी बैलेस्टिक मिसाइल तो मित्रों स्यामी बैलेस्टिक मिसाइल मानी लो आयां तमरी मिसाइल छे अन्य आयां तमरों टार्गेट छे तो आरी ते सपाटी सपाटी थी हवा मार करती होई मिसाइल तो एने केवाई semi ballistic missile एटले के सपाटी थी हवा मार करनार मिसाइल भारत नी अंदर अपड़े एनुग एक्जांपल जो यह तो जे आकास मिसाइल छे यह आ प्रकारनी semi ballistic missile छे अन्ये थोड छे cruise missile तो मित्रों जे cruise missile छे तो एनुग पजन तरे एटले के सीधी रिते आ रिते जो कोई पन टार्गेट ने भेदी सके तो एने केवाई कई क्रूज मिसाइल रेट तो भारत में एक्जामपल आप क्रूज मिसाइल नू तो एचे ब्रह्मोस मिसाइल बराबर जे आ रिते मार करी सके ओके तो आटलू तमारे याद र बेलतिक मिषैल टो एविज वोई चे जे उपर थी सपाट कार पर मार करी आरीप हंपर पर तो अरीते अमेरिक beauty अ capitalize फिर्यस आतले एविज रित है ये उपर थी सपाटी थी सपाटी पर मार करी सके अपनुना विज तक धी सब्पर्त परतो आ अदाल है तो इस्राइल पर अमेरिका ने आरीते सामें हुम लोग कर से मिसाइल थी तो आज प्रकार ने उजे टाइप छे एने के वासे अंटी बैलेस्टिक मिसाइल के आई होप के तम्हें बदा समझी गया हो सो आईयां थी फरी जो लेए अमेरिका आरीते इनी उपर वार करे छे तो सामें एवी जरीते वार कर से तो एने के वासे अंटी बैलेस्टिक मिसाइल तो आज थाई गयू छे अंटी बैलेस्टिक मिसाइल अथवा तो एने अंटी सेप्टर मिसाइल पन कहवा मावे छे रैट अपड़े वाद करी लेए इस्राइल वी से तो मित्रों इस्राइल जे इस्या खंड नी पूर्वो मध्यमा आवेल छे अने कैपिटल सु छे तो कैपिटल छे येरूसलम अथवा तो जेरूसलम पन कहवा मावे छे बरवल करन्सी सु छे तो इस्रायली ण्यू सेकल रैट इस्रायलना प्रधान मंत्री कौंड छे तो ऐमन्यूं नाम चे बेन जामिन नेट निहाव रैट अटलू तमरे याद राखवानू छे हवे अपड़े आगल जोए नेक्स केस्चन छे ताजे तरमा समाचार मा जोवायल भारतिय बंधारण ना कया अनुच्छेद मा राष्ट पत्ति नी सकतियों न उल्लेक कलवा मा आवेल छे तो मित्रों आ इवि महिला बनी जसे थोड़ा समय न अंदर के पहली महिला के जहने भारतने इतिहास माँ भासी नी सजा आपवा मा आव तो आजी सब्नम छे तो भारत मां सवतन्त्र ता बात एवि प्रतं महिला बन्धा जही रही छे कि जेने फासी नी सजा मडवानी छे तो ते हवे नकी पन थाई गयू छे कि एने फासी नी सजा तो मड़ सेज तो तेनी ज मेटर ने लईने जे राष्ट पती छे एने अरजी पन आपवा मावी हती आ सबनम द्वारा कि तेने मृत्यू दणनी सजाने ओछी करवा मावे अथ्वा तो एने माफ करी देवा मावे बराबर तो एविज रिते राष्ट पती जे छे एनी पासे टोटल पाँच प्रकानी सकती यो होई छे मित्रो कोई पन मृत्यू दणने माफ करवानी बरबर तो ए कईया अनुचेद माईनू वणान छे तो मित्रो अनुचेद नंबर 32 नी अंदर अनुचेद एटले कलम बरबर कलम अने अनुचेद बनने एकज वस्तू छे मित्रो इंग्लीज माईने कहवासे आर्टीकल तो आज आर्टिकल 72 अंतरगत राष्टपतियों पासे टोटल 5 सक्तियों न उल्लेक करवा मावेल छे तो ए 5 कई-कई सक्ति छे एना विशे आपड़े डिसकसन करी सू मित्रों तो 5 आपड़े ओल्ले डिसकसन करेल छे आजे रेविजन तरीके फरीथी जोईले ये राष्टपति न मित्रों प्षमादानना संदर मां टोटल 5 सक्तियों होई छे कि राष्टपति जे छे इकोईपन व्यक्तिनों जे मृत्यू दंड एटले कि जे फासी नी सजा होई छे एने माफपन करी सके छे तो ये 5 कई कई छे आपड़े डिसकसन करी सु पहलू तो ए कि कोईपन राष्टपति कोईपन व्यक्तिनी सजाने 0 करी सके अथवा तो एने अयोग्यता माफ करी सके अथवा तो एनी सजाने माफ करी सके तो पहलू तमारे सु नोट करवानू छे तो कि राष्टपति एनी प्रकृती मां परिवर्तन करीने हवे आसुछ तो एठले की कोईपन व्यक्ति नीजे मृत्युसी जाढ़ीय और dip yote एटले सु तो परिहार एटले पंड सजा ओची तो करवी परन्तु प्रक्रूती और परिवर्तित करीने। परिवर्तित करीने। भाग पांच नी अंदर कलम नंबर 52 लईने 62 सुधी कुबज अगत्योंनों क्वेस्टन छे मित्रों बंधारन रिलेटेट घणी वकत एक्जाम नी अंदर पूछायल छे राष्टपती नू वणन अनुछेत केटला मां करवा माव्यू छे तो भाग पांच नी अंदर राष्टपती ना पद वी से उलेक करवा माव्यू छे बरावर जेमके सु उलेक सु असे तो के भारत मा एक राष्टपती हसे औने भारत मा जे राष्टपती नू जे पद छे ए यूएसे मित्रों दमने बंधाने ख्याल छे भारत नू जे बंधारन छे एमा अमुक देशोंना इंपोर्टन मुद्दा हो लेवा माव्या छे एमा थी टोटल सित्तेर जेटला देशो माथी लगभग सित्तेर जेटला देशो माथी भारत ना बंधारण ना मुद्दा लेवा मावया छे एमा थी आजे राष्टपती ना मुद्दो छे ए यू एसे एटले कि अमेरिका देश माथी लेवा मावयो छे परांतु जे तेनी बंधारण ये स्थीती छे ते ब्रिटन नी महाराणी ना बराबर छे कारण के ते भारत ना ओपचारिक प्रमूख होई छे एटला माटे ओके तो आटलू तमारे याद राखवानू छे बिजी वाद करिये अनुचेद नंबर 54 ने तो आ अनुचे 54 नी अंदर राष्ट पतीनू जे मत्दान क्षेत्र मंडल होई छे एन आवी से बतावामा आव्यू होई छे औने आ जे राष्ट पतीनू मत्दान क्षेत्र छे इए आयरलेंड देस माथी आमुद्दो लेवामा आव्यो छे बरावर तो आ तमारे याद राखवानू छे मित्रो राष्ट पतीनू जे मत्दान क्षेत्र होई छे एनी अंदर कोण आवी सके तो लोक सबा राजी सबा यूटी मा दिलही औने पोंडू छेरी यूटी एटले यूनियन टेरेटरी केंदर सासित प्रदेस एमा बी आवसे दिलही औने पोंडू छेरी बरावर बाकी छे राजे सबा अने लोक सबा तो आ बद्धाना मद्दान क्षेत्र ना सभ्यो जे छे यू राष्टपदी ना मद्दान मंडर नी अंदर भाग लई सके अनुच्छेद एक्सेट नी अंदर राष्टपदी ना महा भियोग वी से जणाववा मा आव्यो छे हाँ खुबज अगत्यों अने खुबज इंपोर्टन क्वेस्टन छे मित्रों एक्जाम नो पाट बनी चुकियो छे कि राष्टपदी ना महा भियोग वी से कया अनुच्छेद मां जणाववा मा आव्यो छे तो अनुच्छेद नंबर एक्सेट नी अंदर 61 हवे महा भियोग सुचे एना वी से पण आपड़े डिसकसन करी लए तो मित्रों महा भियोग एटले के कोई पन जे राष्टपती छे तो एमनो कार्यकार पूरो थवा पहलाद सपोज कोई राष्टपती नो कार्यकार पूर तो थवा पहलाद राष्टपती ने तेना पदपरती हट्टाववा मा आवे तो एवी प्रक्रियाने महा भियोग केहवा मा आवे छे बरावर तो आ तमारे याद राखवानू छे आईया थी इंपोर्टन ए वस्तु बनी सके के भारत मा अत्यार सुदी कोई पन राष्टप पती पर महा भियोग नो लागू नथी करायो बरावर एटला माटे इंपोर्टन छे रेट तो आईया थी तमारे अटली वस्तु याद राखवानी छे नेक्स्ट आपड़े जोईए संयुक्त राष्ट मानव अधिकार परिसदना सलाहकार समितीना प्रथम भारती अध्यक् मलहोत्रा छे इमेजनी अंदर जोई सको चो आचे अजयी मलहोत्रा अने ताजे तर्माच तेवो संयुक्त राष्ट मानव अधिकार परिसदना सलाहकार समितीना प्रथम भारती अध्यक्स बनी गया छे मानव अधिकार एटले सु तो एवा अधिकार के जे व्यक्तीने मानव अधिकार परिसद छे एनी रचना 2006 मा संयुक्त राष्ट माहसभादवारा करवा मावी हती हेड़क्वाटर आवेलूचे जीनिवा स्विटजर लेंड नी अंदर ब्रावर अने दर वरसे 20 मानव अधिकार दिवस 11 उजवाई छे तो 10 डिसेंबर ना रोज तो आपन त करी सको मित्रो ताजे तर्माच जे अमेरिका छे एमने संयुक्त राष्ट मानव अधिकार परिसद मा फरीची साम्यल थवानी गोष्णापन करी छे रैट हवे आपड़े जोईसू नेक्स्ट क्वेस्चन छे ताजे तर्मा ओस्टेलियाई ओपन टेनिस मा महीला सिंगल्स खिताब कॉण जीतियो छे तो मित्रो जे नाओमी ओसाका छे जापान थी बिलोंग करे छे अने ताजे तर्माच एमने ओस्टेलियाई ओपन टेनिस मा महीला सिंगल्स नों खिताब जीति लिदो छे इमेज नी अंदर तमें जोई सको छो आचे नाओमी ओसाका जे जापान बिलोंग करे छे अने जे यूएस है एटले के यूनाइटेट स्टेट्स ओप अमेरिकानी जे जैनिफर ब्रेडी छे एमने हरावी ने नाओमी ओसाका ये आज महीला सिंगल्स नों खिताब छे पोताना नामे करी लिदो छे अने एमनों चोथो ग्रेंड स्लेम छे अने वर् टैनिस ना टोटल चार जेटला ग्रांड स्लेम आयोजित करवामा आवे छे ए चार कया कया छे तो तम्हें नोट्स करी सको छो एमा थी पहलू छे ऑस्टेलियन ओपन टैनिस जे ताजे तरमा जानों खिताब जीतियों छे नाओमी ओसाका ये बरावर तो आजे ऑस्टेलियन टैनिस छे ए जान्युआरी थी फेबरुआरी नी वच्चे आयोजित करवामा आवे छे हाड कोट नी अंदर बरावर तो आपन तमारे याद राखवानू छे औने बीजू छे फ्रेंच ओपन टैनिस बरावर तो आजे फ्रेंच ओपन छे इमे थी जून दर्मियान आयोजि थाई छे क्या आगर तोके ग्रास कोट नी अंदर और चोथू छे यूएस ओपन जे ओगस्ट ती सप्टेंबर नी अंदर आयोजित थाई छे हाड कोट नी अंदर तो तमारे याद्चु राखवानू छे तोके ऐस्टेलियन ओपन अने जे यूएस ओपन तो आ बन्ने ओप करू तो मित्रो अत्यार सुधिमा एटले के जे ओपन टैनिस छे एनू सवथी जूनू कईू छे तो एनू नाम चे विंबलडन ओपन तो आपन तमें याद राखी सको छो रैट नेक्स्ट आपड़े जोई ए इकुबेर पेमेंट प्रणाली क्या सरू करवा मावी छे तो मि RBI एटले सु रिजर्व बेंक ओफ इंडिया तो एमने जम्मू कस्मीर मा एकुबेर पेमेंट प्रणाली नी सरू वाद करी छे तो सु थसे आनी इंदर तो के हवे पची जे कोई पन सरकारी कर्म चारी हो छे तो एमना वेतन पैंसन अने जेटला पन सरकारी पेमेंट छे ते वधा RBI ना एकुबेर ना माधियम थी कर्वा माव से जम्मू कस्मीर नी वाद करू तो कैपिटल एनी बे छे जम्मू अने स्रीनगर त्या आजे जम्मू कस्मीर छे ए यूटी एटले के कैंदर सासित प्रदेश चे यूनियन टेरेटरी एटला माटे त्या आगर स्थापित कर्वा मावियो छे अने आज जम्मू कस्मीर मा भारत नू प्रथम इगलू काफे जे स्थापित कर्वा मावियो छे इगलू काफे एटले के वू के बरफ हो थी तमे जोयू असे बरफ थीज बनेलू काफे एने के वाई इगलू काफे आ स्थापित कर्वा मावि भारत नुँ प्रथम जम्मू कस्मिर मां अने ताजे तर मां जम्मू कस्मिर नी प्रथम महीला पावर लिफ्टर बनी गई छे जहनू नाम छे साई मां उजेद ब्रवे तो आटलू तम्मारे याद राखवानू छे अगया सहेर मां ट्रांसजेंडरों फर्याद करी सके ते माटे ट्रांसजेंडर डेस्क स्थापित करवामा आवी छे तो मित्रों तेलंगणा नी राध धानी हैदराबाद खाते जे ट्रांसजेंडरों फर्याद करी सके तेना माटे ट्रांसजेंडर डेस्क स्थापित करवामा आवी छे, वाद करीये है हैधराबाद नी तो तेलांगणा राज्यनी राच धानी चे हैधराबाद बरवर हैधराबाद जे मुशी नदिना किनारे वसेलू चे, बरवर तौ आटलू तमधरे याद राखवानू छे अने ताजे तरमाज जे हैदराबाद छे इट्री सिटी अपदी वर्ड ट्वेंटी ट्वेंटी बनी गईू छे अने आज हैदराबाद माँ दुनियानों सवथी मोटू मेडिटेशन सेंटर स्थापित करवा माव्यू छे जिया आगण लगभग एक लाग थी पण वधू लोकोंने फ्री माँ ट्रेनिंग आपवा माव्यू छे हवे आपड़े तेलंगणा नी वाद करिये तो तेलंगणा ना मुख्य मत्री छे के चंद्र सेखर राव अने राज्य पाल छे तम्मीली साइं सोंद राजन मित्रो आया थी एक खुबच इंपोर्टन करंट नो क्वेस्टन बनी सके छे के जे पोंडू चेरी छे पोंडू चेरी एक यूटी छे मित्रो तो ताजे तर्माज पोंडू चेरी ना नवा उप राज्य पाल नो चार्ज गोने आपवा माव्यो छे तो आजे तेलंगणाना राज्यपाल छे तम्मी लिसाइं सोन्द राजन, M ने आपवा माव्यों छे, कोनी जग्या ये तो जे पोंडू चेरी छे, एना जे उप राज्यपाल हता किरन बेदी जी, तो आ किरन बेदी ने हटाव वा माव्या छे, उप राज्यपाल ना पद पर तो तेलंगणा उच नियाले नी प्रथम महिला मुख्य नियाईदीस बनी गई छे जैनो नाम चे हीमा कोहली तो आटलू तमारे याद राखवानू छे अवे आपड़े जोईसू आपड़ो आजनो लास्ट ने नेक्स क्वेस्ट चन छे ताजे तरमा उत्राखण सरकारे कया सहेर मा साइन्स सिटी परियोजना स्थापित करवानी गोशना करी छे तो मित्रो उत्राखण नी जे राध धानी छे देहरादून तो तिया आगड़ बा आजे तरमा थोड़ा समय पहलाज बनाववा मावी छे मुख्य मंत्री छे त्रिवेंद्र सिंग रावत औने राज यपाल छे बेबी रानी मोरिय रैट मित्रो उत्राखण मा एक इंपोर्टन नेसनल पार्क आवेलो छे जैनो नाम छे जीम कोर्बेट नेसनल पार्क आप भ उत्राखण मा भारत नो प्रथम जे लाइक एन पार्क छे ए स्थापित करवा मा आवियो छे औने उत्राखण ना रुसी केस काते भारत नो प्रथम जे ग्लास ब्रीज छे ए पण स्थापित करवा मा आवियो छे औने मित्रो आज उत्राखण मा थी जे भारत नो सवती मोट पतंग्यू छे जैनू नामचे गोल्डन बर्ड विंग तो एपण मड़ी आवयो छे उत्राखंड मा थी तो आटलू तमारे याद राखवानू छे तो आजना आपड़ा इंपोर्टेंट क्वेस्टिन आया कंप्लीट थेई जाये छे तो आंसर जे कोई पणावतो होई तमारे मने कमेंट करीने जणावानो रहसे तो जो आजनो वीडियो तमने गम्यों होई तो वीडियो ने एक लाइक जरूर कर जो मित्रों साथे साथे तमारे स्टडी रिलेटेड ग्रूप मा एक मिनिमाम सेयर तो तमें करीच सको छो अने चैनल ने सब्सक्राइब करवानों बिल्कुल ना भूल सो सब्सक्राइब करी बाजू मा बेल आइकन जरूर प्रेस करवू जे थी करीने तमने आवनार दरेक इंपोर्टन वीडियो जनी माही ती नोटिफिकेशन ना माद्यम ती सौधी पहला मड़ी रहसे ओके थेंक यू